दोस्तों अगर हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर लें और बगल वाले घंटे को भी दबादें क्योंकि हम लाते रहते हैं नए-नए बिजनिस आइडियाज और नएनी जनकारी के वाला के लिए दोस्तों आज मैं बात करेंगे कि नोटबूक का बिजनिस कैसे होता है वच्पन में हम लोग तो नोटबूक यूज करते थे नोट्स बनाते थे और बहुत सारे प्रॉब्लेम्स का शॉलूशन नोट पे ही करते थे तो नोटबूक आखिर कैसे बनते हैं क्या इसके प्रॉसेस क्या है और मैंने इसकी manufacturing process क्या होती है क्या क्या machines की जुरत होते हैं इन सारे बारे में आज हम जनकारी लेंगे दोस्तों बहुं सारे हमारे subscriber ने comment करा था कि notebook कैसे बनते हैं इसके बारे में आप बताईए तो आज आप लोगों का इंतजार खतम हो गया आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि notebook आखित बनते कैसे हैं तो दोस्तों इसमें कुछ machines की जुरत होती है उन सारे चीज़े कहां से आती हैं कुछ raw material की जुरत होती है वो raw material कहां से आते हैं इन सारे चीजों के बारे में मैंने काथी research किया उस research के बाद मुझे पता लगा कि यह चीज़े कहां कहां से आती है आज मैं एक चीज के बारे में आपको बताऊंगा और कोई भी confusion नहीं होगी इस video का आप लोग बस लाश तक देखिएगा आखिर इसमें क्या लगता है क्या material होती है तो यह video को आप लोग देखते रहे हैं लाश तक मैं मुनाफा भी बहुत अच्छा है क्योंकि यह बारों महीने के बिजनेस चलने वाली है इसमें मुनाफा काफी मुनापा है तो हमें तीन मसीन की जूरत होगी पहला जो स्कॉयर मसीन दूसरा पीड़ मसीन और तीसरा कटिंग मसीन इन तीनों मसीन के मदल से हम लोग इस प्रका कर दो कर दो कर दो मुप बहुता है की कि एक नहीं। गर बाती है कर दो कर भूब वोर दो कर दो को कि यह बहुत बहुत बड़ा इसमें हम लोगों को इतना भी नहीं लगने वाला है इस कील अगरे की जुरत और इस प्रकार का हम लोग नोटबूक बजार में सेल कर सकते हैं जैसे कि आप देख सकते हैं यहां कई प्रकार के नोटबूक आप भीक रहे हैं यह सारे उस मसीन के द्वारा ही बनाए गया है तो अब दोस्तों इस बात करें कि आखिर यह इसकी मार्केट वैलू क्या है तो मार्केट वैलू अगर कोई नोट्स 30 रुपे के भीक रही है तो आपको इसली 25-20 रुपे में आ जाएंगी तो आप इस बिजनेस को कर सकते हैं यह बिजनेस बहुत ही फाड़ू आइडिया है और इसका बार हो महीना मार्केटिंग होती है मैं एक बात करना चाहता हूं दोस्तों कि ये विजनेस हमेशा चलेगा है ना और ये विजनेस आप ऑनलाइन भी कर सकते हैं और ओफलाइन भी आप इसको बेज सकते हैं तो इसमें कोई इस प्रकार का दर और भाई की बात नहीं है तो अगर आपके पास तीन से चार या पांच कर दीजिए दोस्तों